Jammu-Kashmir के Anantnag जिले में एक पुलिस पिकेट पर किए गए Aatanki हमले में कम से कम एक Aatanki मारा गया, जबकि एक पुलिसकर्मी घायल हो गया। पुलिस के मुताबिक Anantnag जिले के अचबाल में पुलिस पिकेट पर शुक्रवार को देर रात हमला किया। हालांकि सुरक्षा बलों ने इस हमले को पूरी तरह नाकाम कर दिया। पुलिस की जवाबी कार्रवाई में एक Aatanki मारा गया और उससे हथियार भी बरामद किए गए। फिलहाल मारे गए Aatanki की पहचान नहीं हो सकी है और वह किस Aatanki संगठन से जुड़ा हुआ था, इस बारे में भी जानकारी नहीं मिल पाई है। पुलिस के अनुसार दोनों तरफ से की गई इस गोलीबारी में एक पुलिसकर्मी घायल हो गया, जिसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उसकी हालत अब ठीक है। बता दें कि मंगलवार को ही सोपोर में आतंकियों ने Crpf के काफिले पर ग्रेनेड से हमला किया था। इस हमले में 2 जवान घायल हुए थे। घायल जवानों को अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। घाटी में बीते कुछ दिनों से आतंकियों ने अपनी रणनीति में बदलाव किया है और अब वे सीधा सुरक्षा बलों और उनके परिजनों को निशाना बना रहे हैं। हालांकि सुरक्षा बलों ने आतंकियों को मुंह तोड़ जवाब देने की तैयारी कर ली है। सोमवार सुबह घाटी में सेना और Jammu-Kashmir पुलिस की तरफ से एक बड़ा ऑपरेशन चलाया गया। इस दौरान पुलवामा और शोपियां जिले के 20 गांवों में एक सर्च ऑपरेशन चलाया गया। सुरक्षा बल यहां तक आतंकियों की तलाश में कोना कोना छान रहे हैं। सर्च ऑपरेशन के दौरान लोगों और सुरक्षा बलों के बीच झड़प भी हुई है। इस दौरान एक पत्थरबाज फयाज अहमद के सिर में गोली लगने से मौत हो गई थी। पुलवामा में इंटरनेट सेवा भी बंद कर दी गई है। बनिहाल से बारामूला तक ट्रेन सेवा को भी बंद किया गया है।
Anantnag के अच्छाबल इलाके में आज सुबह ही एक एनकाउंटर में एक मिलिटेंट के मारे जाने की खबर है। पुलिस के स्टेटमेंट के अनुसार जो बताया जा रहा है कि करीब सुबह 4 बजे जो मिलिटेंट्स हैं उन्होंने Anantnag के अच्छाबल इलाके के एक पुलिस पिकेट पे हमला किया और इसी हमले में जो है अलर्ट सेंट्रीज जो है उन्होंने वापस फायरिंग की और मिलिटेंट्स को वहाँ से भागने पे मजबूर कर दिया। और भागते भागते एक मिलिटेंट को गोली लगी जिसको बिलाल अहमद नाम से आइडेंटिफाई किया गया है। कुलगाम इलाके का ये लड़का है और बताया जा रहा है कि ये जो मिलिटेंट्स थे ये वेपन स्नैचिंग के मोटिव से आए थे और पुलिस का कहना है कि इससे पहले भी इस तरीके की वारदातें इन मिलिटेंट्स के द्वारा इस इलाके में हुई हैं। शुजाउल हक, श्रीनगर।
अगर आपको हमारी ये रिपोर्ट पसंद आई है तो आप सब्सक्राइब कीजिए Bharat tak को। हमारे वीडियोस को आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं।